एपिसोड के स्टार्ट में हम लोग देखते हैं कि उन सभी के पास एक स्पिरिचुअल सीड होता है, जिसके बाद हम देखते हैं कि ये चिंगशु उस स्पिरिचुअल सीड को अपने माइंड की पावर में अंदर लेकर चली जाती है। तो फिर बाद में वहाँ पे एंशिएंट नाइट उन लोगों को बताते हैं कि अब ये सब कुछ तुम्हारे ऊपर डिपेंड है कि तुम इस सीड को कितना ज़्यादा नरिश करोगे, कितना ज़्यादा पावरफुल तुम इसे बनाओगे। और हम वहाँ पे देखते हैं कि ये चिंगशु जो होती है वो वहाँ पे अपनी पावर से उस पर जितनी भी स्पिरिचुअल पावर होती है वो उसमें डालने लग रही होती है। और हम फिर वहाँ पे वो देखते हैं कि वहाँ पे वो एंशिएंट नाइट उन्हें कहते हैं कि तुम इसमें जितनी पावर डालोगे इतनी ज़्यादा अच्छा बनेगा, और अगर तुम इसे जितनी अच्छी तरीके से ग्रो करोगे तो तुम इतनी जल्दी ब्रेक थ्रू करो जाओगे दूसरे रियल में। और उन्हें कहते हैं लेकिन तुम लोगों को अपना मुंह बंद रखना होगा, ये बात तुम यहाँ से बाहर नहीं जाने दे सकते क्योंकि इसमें ही तुम्हारी भलाई है। और हम फिर तभी देखते हैं कि चीलिन जो होता है वहाँ पे वो उस स्पिरिचुअल सीड को अपनी मेमोरी में जाकर देखता है और उसमें थोड़ी पावर देने लगता है, जिस पे तभी वो महसूस करता है कि उसने तो सिर्फ इसे थोड़ी सी पावर दी थी और उसमें उसकी जितनी भी ट्रू एनर्जी थी वो सारी दोगुनी होगी। तो वो कहता है कि तो सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है। और हम वहाँ पे चिनचैन को देखते हैं कि वो भी वहाँ पे उस स्पिरिचुअल सीड को अपनी पावर देने लगता है, जिस पे वो कहता है कि यार इससे तो सच में मेरी पावर है वो और भी ज़्यादा इंप्रूव हो गई, मेरे अंदर और भी ज़्यादा स्ट्रेंथ आ गई। तो सोचता है कि आखिर ये चीज़ है क्या। और हम वहाँ पे देखते हैं कि वो कल्टीवेशन स्टार्ट कर देता है, जिसमें सभी देख के उसे हैरान हो जाते हैं और बहुत ज़्यादा पावरफुल होती है उसकी कल्टीवेशन, क्योंकि उसका सीड सबसे अलग होता है। और यही देखते हुए वहाँ पे जो चीलिन होता है वो भी ये करने लग जाता है। और हम देखते हैं कि उन दोनों की पावर एक दूसरे से टकरा रही होती है, जो जिसकी देखा देखी में वहाँ सभी लोग होते हैं, वैत हिंदू, यंग मास्टर दिशियन और यंग मास्टर लैंग, सभी लोग वहाँ पे मंड जाते हैं अपनी अपनी कल्टीवेशन करने के लिए। और वो सभी लोग वहाँ पे वो कल्टीवेशन कर रहे होते हैं। तभी वहाँ पे जो एंशिएंट नाइट होते हैं वो कहते हैं कि कितना ज़्यादा सुंदर लग रहा है, और कह रहे होते हैं कि जल्द ही ये लोग यहाँ पे सबसे ज़्यादा पावरफुल लोग बन जाएंगे इस दुनिया के। और हम वहाँ पे देखते हैं कि जो चिंचैन होता है वो वहाँ पे अपना मेडिटेशन कर रहा होता है अच्छी तरीके से, और वहाँ पे जो उसका स्पिरिचुअल सीड होता है उसमें से कुछ टेंटिकल से निकलने लग जाते हैं, यानी कि वो बहुत ज़्यादा नरिश हो गया होता है। तो वो देखता है कि ये क्या हो रहा है। तभी वहाँ पे जो एंशिएंट नाइडू है वो उन्हें कहते हैं कि ये सीड जो चिंचैन के पास है वो गोल्डन कलर का है, उसके बाद जो है वो सिल्वर कलर का, और सबसे नीचे जो रैंक में आता है वो है वाइट कलर का सीड। तो वो कहते हैं कि लेकिन ये सब कुछ तुम्हारे खुद की कर्म के ऊपर डिपेंड है कि तुम अपने सीड को कितने ज़्यादा पावरफुल बनाओगे, इसलिए ये सब कुछ तुम पे है ना कि उस सीड पे। बस ये सीड की क्वालिटी है जो तुझसे थोड़ी सी अच्छी है, जिस पे वहाँ पे हिंदू कहते हैं तो इसका मतलब चिंचैन पे सबसे हाईएस्ट क्वालिटी का सीड है। तो वो कहता है कि इसका मतलब तो मैं कभी भी उसे इस जीवन में कल उसकी कल्टीवेशन से इसे कभी भी नहीं हरा पाऊँगा। और वो कहता है कि ऐसा तो यार क्या करेंगे अब हम लोग। तभी वो कहते हैं कि हाँ ये सारी चीज़ तो तुम्हारी कंपटीशन के रिजल्ट के ऊपर डिपेंड थी, लेकिन अब ये सब कुछ तुम के लोगों के ऊपर हो गया, तुम सभी लोगों को उन टोम के अंदर जाना होगा और वहाँ पे जाके वो तुम्हारे ऊपर डिपेंड करता है कि तुम किस तरीके की इनहेरिटेंस जीतो, और क्या पता तुम्हारी कुछ अच्छी इनहेरिटेंस मिल जाए, इसकी वजह से तुम और ज़्यादा पावरफुल हो जाओ। जिसकी बात ये सुन के युवा हिंदू खुश हो जाता है और वो कहता है कि चिंचैन भले ही तू कंपटीशन जीत गया हो, लेकिन तेरे पास इतनी पावरफुल टेक्निक और और सारी चीज़ नहीं होगी, और हम लोग वहाँ पे जाके वो सबसे अच्छी जा सुप्रीम जो इनहेरिटेंस होंगे वो लेके आएंगे। और वो वहाँ पे जाने लगता है। और हम देखते हैं कि यंग मास्टर दीशन भी कहते हैं कि मैं सबसे ज़्यादा स्ट्रॉन्गेस्ट इनहेरिटेंस लेके आऊँगा, जिस पे देखते हैं कि जो यंग मास्टर लियांग होते हैं वो कहते हैं कि मैं किसी को भी नहीं छोड़ूंगा, मैं सबसे पावरफुल इनहेरिटेंस लेके आऊँगा। और वहीं पे सभी लोग अंदर जाने लगते हैं और हम वहाँ पे देखते हैं कि जब सभी लोग वहाँ पे अंदर जाने लगते हैं तभी वहाँ पे एक आदमी आता है जो एंशिएंट नाइडू के पास खड़ा होता है और वो कहता है कि इतने सालों से मैंने यहाँ पे इंतज़ार किया, आखिरकार ये दिन आ ही गया। और वो ये सब देख के खुश हो रहा होता है। और हम वहाँ पे चिनचैन को देखते हैं कि जो वहाँ पे टोम के अंदर जा रहा होता है और हम वहाँ पे देखते हैं कि वो टोम के अंदर चला जाता है तो देखता है कि किस तरीके की जगह है। तभी हम देखते हैं कि वो वहाँ पे देखता है कि यहाँ पे तो एक अलग तरीके का कुछ पैटर्न बना होता है। तो वो कहता है कि ना तो ये एरे है ना एक ये कोई रुइन है। तो सोचता है कि आखिर ये है क्या चीज़, ये कुछ एक तरीके का बेंच लग रहा है मुझे। तभी वो सोचता है कि इसमें ज़रूर कोई ना कोई एक सीक्रेट होगा। तो वहाँ पे अपनी जो पावर होती है उनसे ट्राई करके देखता है और देख कहता है कि तो सच में बहुत ज़्यादा पावरफुल है और जो जिसने भी बनाया तो होगा वो बहुत ज़्यादा पावरफुल इंसान होगा। लेकिन वो बड़ी आसानी से उसे क्रैक कर देता है और फिर दूसरे टोम के अंदर चला जाता है। और वहाँ पे बाहर हम लोग देखते हैं कि वही आदमी ये देख के हैरान होता है कितनी जल्दी इसने पार कर दिया और कहता है कि शिनचैन मेरा ध्यान तुम्हारे ऊपर ही है, देव देखना चाहता हूँ कि तुम कहाँ तक पहुँचोगे। और हम देखते हैं कि वो इसी तरीके से दूसरे रूम में पहुँच जाता है और वहाँ जाके जब वो उस रुइन को देखता है तो वो कहता है कि यार ये रुइन तो थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड सा है। तो वहाँ पे वो अपनी जो माइंड की पावर होती है उसके अंदर चला जाता है और वहाँ पे उसे देखने की लग लगता है और वहाँ से एनर्जी होती है उसकी एब्जॉर्ब से करने लगता है। और हम इसी तरीके से देखते हैं कि वो आगे बढ़ता चला जा रहा होता है। और हम देखते हैं कि वो एक रुइंस के पास पहुंचता है जहाँ पे वो उसे चेक करने की कोशिश करता है। तभी वो अचानक उसे एक बैकस्लैश लगता है और वो अपनी ही स्पिरिचुअल सी में नीचे गिरने लगता है। तभी उसे कोई एक एनर्जी महसूस होती है जो कि एक बहुत पावरफुल एक जो उसे घूर रहा होता है और बहुत ज़्यादा पावरफुल होता है, जिसे देख के वो डर जाता है और कहता है कि आखिर ये क्या था। तो कहता है कि चलो अभी तो इसे भूनो, अभी तो मुझे आगे जाना होगा। तो वो वहाँ पे सबसे आगे होता है और हम देखते हैं कि जो चिनचैन होता है वो आखिरी डोम में पहुँच गया होता है और वो सबसे आगे चल रहा होता है। और हम वहाँ पे देखते हैं कि वहाँ पे जब वो उस डोम में पहुँच जाता है तो वहाँ पे जाके देखता है कि ये पैटर्न तो मुझे इनकम्प्लीट लग रहा है। तो वो कहता है कि ज़रूर ये टेस्ट होगा, यहाँ पे जो भी इंस्क्रिप्शन लिखा है इसे बनाना होगा। तो वहाँ पे वो अपनी जो ट्रू एनर्जी होती है वो उसे देने लगता है, जहाँ पे जो इंस्क्रिप्शन होता है वो वापस से बन जाता है और चमकने लगता है और चिनचैन वहाँ से गायब हो जाता है और यहीं पे ये एपिसोड ख़त्म हो जाता है। Thank you दोस्तों।